वाल्मीकि गुरुदेव के पद पंकज सिर नाय। सुमिरे मात सरस्वती हम पर हो सहाय। मात पिता की वंदना करते बारंबार। गुरुजन राजा प्रजाजन नमन करो स्वीकार। हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। जम्बूद्वीपे भारतखंडे आर्यावर्ते भारतवर्षे एक नगरी है विख्यात अयोध्या नाम की। यही जन्मभूमि है परम पूज्य श्री राम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। रघुकुल के राजा धर्मात्मा चक्रवर्ती दशरथ पुण्यात्मा। संतति हेतु यज्ञ करवाया, धर्म यज्ञ का शुभ फल पाया। नृप घर जन्मे चार कुमारा, रघुकुल दीप जगत आधारा। चारों भ्रातों के शुभ नामा, भरत शत्रुघ्न लक्ष्मण रामा।
गुरु वशिष्ठ के गुरुकुल जाके, अल्पकाल विद्या सब पाके, पूरन हुई शिक्षा रघुवर पूरण काम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। मृदु स्वर कोमल भावना, रोचक प्रस्तुति ढंग, एक एक कर वर्णन करे लव कुश राम प्रसंग। विश्वामित्र महामुनि राई, इनके संग चले दो भाई। कैसे राम ताड़का मारी, कैसे नाथ अहिल्या तारी। मुनिवर विश्वामित्र तब संग ले लक्ष्मण राम। सिया स्वयंवर देखने पहुँचे मिथिला धाम, पहुँचे मिथिला धाम। जनकपुर उत्सव है भारी, जनकपुर उत्सव है भारी। अपने वर का चयन करेगी सीता सुकुमारी। जनकपुर उत्सव है भारी, जनकपुर उत्सव है भारी। जनक राज का कठिन प्रण, सुनो सुनो सब कोई। जो तोड़े शिव धनुष को, सो सीता पति होई। को तोड़े शिव धनुष कठोर, सबकी दृष्टि राम की ओर। राम विनय गुण के अवतार, गुरुवर की आज्ञा सिरधार। सहज भाव से शिव धनु तोड़ा, जनक सुता संग नाता जोड़ा।
रघुवर जैसा और न कोई, सीता की समता नहीं होई। दो करे पराजित कांति कोटि रति काम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। ये रामायण है पुण्य कथा सिया राम की। ये रामायण है पुण्य कथा सिया राम की। सब पर शब्द मोहिनी डारी, मंत्र मुग्ध भय सब नर नारी। यूं दिन रैन जात है बीते, लव कुश ने सबके मन जीते। वन गमन सीता हरन, हनुमत मिलन, लंका दहन, रावण मरण, अयोध्या पुनरागमन। सहविस्तार सब कथा सुनाई, राजा राम भय रघुराई। राम राज आयो सुखदाई, सुख समृद्धि श्री घर घर आई। काल चक्र ने घटनाक्रम में ऐसा चक्र चलाया, राम सिया के जीवन में फिर घोर अंधेरा छाया। अवध में ऐसा ऐसा एक दिन आया, निष्कलंक सीता पे प्रजा ने मिथ्या दोष लगाया। अवध में ऐसा ऐसा एक दिन आया। चल दी सिया जब तोड़ कर सबने हनाते मोह के, पाषाण हृदय में न अंगारे जगे विद्रोह के। ममतामयी माओ के आंचल भी सिमट कर रह गए, गुरुदेव ज्ञान और नीति के सागर भी घट कर रह गए। ना रघुकुल ना रघुकुल नायक, कोई न सिय का हुआ सहायक। मानवता को खो बैठे जब सभ्य नगर के वासी, तब सीता को हुआ सहायक वन का एक सन्यासी। उन ऋषि परम उदार का वाल्मीकि शुभ नाम। सीता को आश्रय दिया, ले आए निज धाम। रघुकुल में कुल दीप जलाए, राम के दो सुत सियने जाए। श्रोतागण, जो एक राजा की पुत्री है, एक राजा की पुत्र वधू है और एक चक्रवर्ती राजा की पत्नी है, वही महारानी सीता वनवास के दुखों में अपने दिन कैसे काटती है, अपने कुल के गौरव और स्वाभिमान की रक्षा करते हुए किसी से सहायता मांगे बिना कैसे अपना काम वह स्वयं करती है। स्वयं वन से लकड़ी काटती है, स्वयं अपना धान कूटती है, स्वयं अपनी चक्की पीसती है और अपनी संतान को स्वावलंबी बनने की शिक्षा कैसे देती है। अब उसकी एक करुण झांकी देखिए। जनक दुलारी कुल वधु दशरथ जी की, राजरानी होके दिन वन में बिताती है। रहते थे घेरे जिसे दास दासी आठों याम, दासी बनी अपने उदासी को छुपाती है। धर्म परवीना सती परम कुलीना सब, विधि दोष ही ना जीना दुख में सिखाती है। जग माता हरि प्रिय लक्ष्मी स्वरूपा सिया कूटती है धान, भोज स्वयं बनाती है। कठिन कुल्हाड़ी लेके लकड़ियाँ काटती है, कर्म लिखे को पर काट नहीं पाती है। फूल भी उठाना भारी जिस सुकुमारी को था, दुख भरी जीवन का बोझ वो उठाती है।
अर्धांगिनी रघुवीर की वह धरे धीर, भरती है नीर नीर नैन में ना लाती है। जिसके प्रजा के अपवादों के कुचक्र में वो पीसती है चक्की, स्वाभिमान को बचाती है। पालती है बच्चों को वो कर्म योगिनी की भांति, स्वाभिमान स्वावलंबी सबल बनाती है। ऐसी सीता माता की परीक्षा लेते दुख देते, निठुर नियति को दया भी नहीं आती है। ओ उस दुखिया के राज दुलारे, हम ही सुत श्री राम तिहारे। ओ सीता माँ की आँख के तारे, लव कुश है पितु नाम हमारे। हे पितु भाग्य हमारे जागे, राम कथा कही राम के आ।